तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं स्पेशली जेनेटिक ड्रिफ्ट की। तो ज़रा ध्यान से समझिएगा, जेनेटिक ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट का मतलब होता है रैंडम चेंजेस, रैंडम चेंजेस, अचानक होने वाला कोई परिवर्तन, ठीक है ना। तो स्पेशली जीन की जो फ्रीक्वेंसी है, सिंपल सा फंडा है, P plus Q equal to one allelic frequency according to Hardy Weinberg principle, ठीक है ना। या उसी का आप लोग जीनोटिपिक फ्रीक्वेंसी भी देखे हो, P square plus Q square plus two P Q equal to one. यहां पर मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि स्पेशली जो जेनेटिक ड्रिफ्ट है वो किस प्रकार से आपके पॉपुलेशन को प्रभावित करता है। सबसे पहली बात तो ये है कि जो जेनेटिक ड्रिफ्ट होगा वो एक छोटे पॉपुलेशन पे भी प्रभावकारी होगा, स्मॉल पॉपुलेशन पे। क्यों स्मॉल पॉपुलेशन पे प्रभावकारी होगा? क्योंकि जो बड़ा पॉपुलेशन है ना उसमें परिवर्तन करना काफ़ी खतरनाक होता है, तो छोटे पॉपुलेशन में ये परिवर्तन बड़ा आसान हो जाता है। अब सिंपल सी बात समझिएगा, रैंडम लॉस ऑफ एलील, ठीक है ना, किसी भी छोटे पॉपुलेशन में एलील्स का जो रैंडम लॉस है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया था अभी कुछ वक्त पहले कि चीता थे 1000 नंबर में, ठीक है ना, और उनकी हंटिंग बड़ी तेज हुई और 1000 से वो 300-400, मान लो 300 पे पहुंच गए। तो इस तरह से उनका क्या हुआ, बहुत तेज़ी से जेनेटिक लॉस हुआ। और जो 300 बचे, छोटे मोटे ग्रुप में बचे, छोटा पॉपुलेशन बन गया, तो उनमें बीमारियां होने के चांसेस और हो गई, ठीक है ना, वो 300 से 50 पे पहुंच गए। तो इस तरह से उनकी पूरी, अ, जो उनका अस्तित्व वो खतरे में पड़ गया। तो सिंपल सा फंडा है, random loss of allele in a small population, एक छोटे पॉपुलेशन में एलील्स का जो रैंडम लॉस है, या आप कह सकते हो random loss of gene pool, gene pool के अंदर यानी total number of genes and alleles in a population, ठीक है ना। इसमें क्या हो रहा है, स्पेशली, अ, जो भी चेंजेस आपको देखने के मिलेंगे बेटा, इसी को हम लोग जेनेटिक ड्रिफ्ट कहते हैं। अब एक सिंपल से साधारण से एग्जांपल से मैं आपको बताना चाहता हूं कि जेनेटिक ड्रिफ्ट होता क्या है, जरा ध्यान से समझिएगा जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, ठीक है ना। जेनेटिक ड्रिफ्ट में मैं आपको बताऊंगा, यहां देखिए ये कोई एक छोटा सा पॉपुलेशन है जिसमें, अ, ये आपका एलिलिक फ्रिक्वेंसी पी है और ये क्यू है। पी और क्यू क्या है, एलिलिक फ्रीक्वेंसी है। कितना है, 0.5 और 0.5, मतलब कितना, ये टोटल आपका 1 है। यानी ये एक पहला पॉपुलेशन है जिसमें आपकी एलिलिक फ्रीक्वेंसी कितनी है, टोटल 1 है। पी जो है <coughs> इसकी फ्रीक्वेंसी 0.5 है और क्यू की भी फ्रीक्वेंसी 0.5 है। मान लीजिए ये चीता का ही पॉपुलेशन है, सिंपल सा फंडा है, ठीक है ना। अब अचानक क्या हुआ, ठीक है ना, कि इसकी एलिलिक फ्रीक्वेंसी बदलने लगी, इसमें किसी प्रकार का कोई चेंजेस आने लगा। अब यहां पर देखिए P का नंबर कम हो रहा है और Q का नंबर ज़्यादा हो रहा है, लेकिन फिर भी ये इक्वल टू कितना होगा, ये इक्वल टू 1 ही होगा। यानी P देखिए 0.4 इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई और Q की फ्रीक्वेंसी आपकी चली गई, अ, लगभग 0.6। P की फ्रीक्वेंसी और घट गई 0.2 और Q की फ्रीक्वेंसी उसके कंपेयर में क्या है, 0.8 हो गई। एक वक्त ऐसा आया कि P की फ्रीक्वेंसी पूरी तरह से मम खत्म और Q की फ्रीक्वेंसी क्या है, पूरी आपकी डोमिनेंट हो गई। यानी आप देख सकते हो यहाँ पर आपका एक तरह से जेनेटिक लॉस हो रहा है। यहाँ पर जो पी जीन था, सॉरी पी फ्रीक्वेंसी जो थी जीन की, वो क्या शो कर रही है कि यहाँ पर बहुत तेजी से वेरिएशन हो रहा है। एक वक्त ऐसा आ रहा है कि पी बिल्कुल खत्म हो जा रहा है, केवल और केवल क्यू बच रहा है। ऐसा एग्जाम्पल आपका हंटिंगटन कोरिया नाम के डिजीज में देखने को मिलेगा। बात समझ में आई कि बहुत तेजी से वहाँ पर random loss हुआ और फिर वो हंटिंगटन कोरिया वाले कुछ, अ, बीमारीग्रस्त जो लोग थे वो किसी दूसरे एरिया में गए, तो वहाँ पर उन्होंने Founder स्पीसीज का फॉर्मेशन किया। अभी इस बात को मैं आपको आगे बता रहा हूँ। अब मेरे बच्चों यहाँ पर मैं आपको जेनेटिक ड्रिफ्ट में स्पेशली दो एग्जाम्पल बताने की कोशिश करूंगा, जरा ध्यान से देखिएगा। जेनेटिक ड्रिफ्ट में सबसे पहला आपका आता है स्पेशली जो random loss of gene यहाँ पे हो रहा है, ठीक है ना। तो एक इफेक्ट है जिसको बोलते हैं हम लोग bottle neck effect. क्या बोलते हैं? Bottle neck effect पहला हम लोग पढ़ेंगे, और फिर सेकेंड हम लोग पढ़ेंगे Founder effect. क्या पढ़ेंगे मेरे बच्चों? Founder effect, ठीक है ना। अच्छा, bottle neck effect को समझाने के लिए सबसे पहले मैं सपोज यहाँ पर मैंने एक बॉटल बना दिया। क्या बना दिया? सपोज यहाँ पर मैंने एक बॉटल बना दिया, ठीक है ना। चलिए ये बॉटल बना दिया, ठीक है ना। चलिए अब इस बॉटल के द्वारा मैं आपको bottle neck effect बताने की कोशिश करूंगा, जरा ध्यान से समझिएगा। चलिए यहां पर देखिएगा, मैंने एक बॉटल बनाया है और बॉटल का ये जो पेंदी है, ये जो वाला एरिया है, ये आपका ज़्यादा हॉलो है, ज़्यादा बड़ा है, ऊपर वाला एरिया आपका नैरो हो रहा है। जरा बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए ये अलग-अलग जीन्स की फ्रीक्वेंसी है, ये अलग-अलग जीन की क्या मैंने यहाँ पर दिखा रखी है, फ्रीक्वेंसी दिखा रहा है, ठीक है ना। ये एक नॉर्मल फ्रीक्वेंसी है, लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें, ऊपर की साइड देखें अगर, तो यहाँ पर जो जीन की फ्रीक्वेंसी है वो ऑटोमेटिकली क्या हो रही है, वो जीन की फ्रीक्वेंसी आपकी ऑटोमेटिकली आपके बॉटल में जाते जाते इसकी फ्रीक्वेंसी घट रही है। जरा बात समझिएगा, सिंपल सा फंडा है, मैं आपको बता रहा हूं कि यहां से लेकर के यहां तक पॉपुलेशन पे बहुत बड़ा कोई प्रभाव नहीं पड़ा, बहुत बड़ा कोई ड्रिफ्टिंग नहीं हुआ है। जैसे मैंने आपको चीता का एग्जांपल बताया कि अफ्रीकन चीताज में अचानक हंटिंग बढ़ गई और बेचारों की संख्या 1000 से 300 पे पहुंच गई। तो समझिएगा, मान लीजिए हंटिंग बढ़ रही है और उनकी संख्या क्या है, मान लीजिए यहाँ पर 1000 था और 1000 से उनकी संख्या मान लीजिए कहाँ पहुंच गई, 300 पे। फिर बहुत तेजी से उनमें बीमारी बढ़ी और बीमारी बढ़ने के कारण क्या हुआ, मान लीजिए उनकी संख्या मात्र 50 हो गई। यानी आप देख सकते हो यहां पर, यहां पर इस जीन की फ्रीक्वेंसी जो है यहां पर सबसे ज्यादा है, लेकिन जैसे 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 यहां से देखिए ये कर्व बन रहा है, जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ रहे हैं यहां पर जीन की फ्रीक्वेंसी क्या है, अचानक घटने लग रही है। तो भाई साहब bottle neck effect का सिंपल मतलब होता है कि कोई एक छोटा पॉपुलेशन है, और उस छोटे पॉपुलेशन में किसी नेचुरल कैलामिटीज़ के कारण, आग लगने के कारण, हंटिंग होने के कारण, भोजन की कमी के कारण, अगर वो पॉपुलेशन धीरे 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 क्या प्रीडेशन के कारण अगर वो पॉपुलेशन धीरे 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 सिकुड़ने लगता है, मतलब ये हुआ कि उसका नंबर अचानक क्या होने लगे, घटने लगे, यानी वो बॉटल से कहाँ पहुँच जाए, वो बॉटल से नेक में पहुँच जाए। यानी ये एरिया देखिए, इस एरिया में क्या है, बहुत कम फ्रीक्वेंसी, लेस फ्रीक्वेंसी आपको देखने को मिल रही है। तो सिंपल सा फंडा है, यही आपका क्या है, bottle neck effect है। जरा समझिएगा, अब जरा सा बात को समझिएगा, स्पेशली bottle neck effect में हमने ये देखा है कि specially decrease in genetic variability in small population, small population में बहुत तेजी से क्या है, नंबर घट रहा है। एग्जाम्पल में आपने लिखा है अफ्रीकन चीता पॉपुलेशन। भाई साहब इनका क्या है, बहुत तेजी से इनकी हंटिंग हुई, हंटिंग, ओके, और ये है जैसे ही हंटिंग हुई इनकी पॉपुलेशन छोटी हो गई, तो ये क्या क्या है, बीमारग्रस्त हो गए, और बीमारग्रस्त होने के कारण इनका नंबर बहुत ज़्यादा घट गया। तो ये क्या है, बॉटल से नेक में पहुंच जाना, यानी जो एक बड़ी डाइवर्सिटी रेंज थी, जो स्पीसीज सॉरी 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 जो फ्रीक्वेंसी आपका काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, बहुत सिमट कर छोटी हो जाना, यानी कि उस जो जेनेटिक पॉपुलेशन है उसमें जो एलिल एलिलिक फ्रीक्वेंसी वो क्या है, सिमट कर थोड़ा हो जाना। जैसे दूसरा एग्जांपल मैंने आपको गोरखपुर वाला बताया कि गोरखपुर में मान लीजिए कि आज के पंद्रह साल पहले जो है फर्टिलाइजर फैक्ट्री बंद हुई। फर्टिलाइजर फैक्ट्री के बंद होने के कारण एक लाख मजदूर, एज्यूम करना है, जो भी रेशियो उससे हमको मतलब नहीं है, हमको आपको समझा रहे हैं, ठीक है, समझिएगा प्लीज़। तो गोरख फैक्ट्री, जो फर्टिलाइजर फैक्ट्री के बंद होने से एक लाख मजदूर बेघर हो गए, और मान लीजिए उनको तुरंत जॉब ना मिला हो, मान लो चाइना वाला तुरंत ऑफर देके या जापान वाला या किसी दूसरे देश वाला ना बुलाया हो, ठीक है, प्लीज़ इसको आप मेरे स्वदेश और उससे मत जोड़िएगा, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ प्लीज़, ये स्वदेशी है विदेशी ऐसा कुछ नहीं, एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। तो मान लीजिए चाइना वाला उनको ना बुलाया या जापान वाला ना बुलाया, अब एक लाख मजदूर जो बेघर हुए हैं, ठीक है ना, आप बताइए क्या उनका नंबर घटेगा? अरे भैया बिल्कुल ही घटेगा। क्यों घटेगा? क्योंकि अब जॉब नहीं है तो पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो खाएंगे नहीं, बढ़िया न्यूट्रिशन नहीं लेंगे, न्यूट्रिशन नहीं लेंगे तो रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल घटेगा, रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल घटेगा तो कम बच्चे पैदा करेंगे। इसके अलावा पैसा नहीं है, मॉर्टेलिटी रेट बढ़ेगी और बर्थ रेट घटेगा। इसका मतलब मान लीजिए एक लाख मजदूर में से साठ हजार मजदूर ऐसे ही दस आने वाले दस सालों में कम हो गए। मान लीजिए एक लाख से उनको दस लाख होना चाहिए था ना, लेकिन वो रेशियो नहीं रहा। सिंपल सी बात है। इसका मतलब क्या है कि यहां पर क्या हुआ है, यहां पर एक तरह का ये एग्जाम्पल है जो ये बता रहा है, प्रदर्शित कर रहा है कि स्पेशली यहां पर जीन की फ्रीक्वेंसी में चेंज हुआ है।
यानी उनका नंबर धीरे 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 धीरे, उन मजदूरों का नंबर धीरे धीरे क्या होने लगेगा, घटने लगेगा। सिंपल सा फंडा है। लेकिन यहाँ पर चीता वाला एग्जाम्पल हम ज़्यादा बेटर यूज़ करेंगे क्योंकि किताबों में इसका एग्जाम्पल दिया है। तो चीता की हंटिंग हुई और बीमारी ग्रस्त होने के कारण क्या है, अचानक उनका नंबर जो है वो बहुत ज़्यादा घट गया। इस तरह से आप कह सकते हो यहाँ पर बहुत बड़ा वाला जेनेटिक लॉस हुआ है। बात मेरे समझ में आ रही है? चलिए, तो इसके बाद मैं आपको बताता हूँ स्पेशली Founder effect. अब एक बात बताइए, जो 50 बचे हुए थे वो एकदम झुझला के कि यार इस ज़िंदगी से क्या फ़ायदा, बीमारी हो गई, हमारे सारे एंसेस्टर ख़त्म हो गए, क्या किया जाए, क्या यहीं रहा जाए या कौन और जगह चला जाए। सिंपल, सिंपल सी बात है। तो उनमें से कुछ चीता ने, ऐसा हुआ नहीं, मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, उनमें से मान लो कुछ चीता वो ग्रुप वो छोटा सा एरिया छोड़ करके कहीं और चले गए और वहाँ जा कर के, ठीक है ना, फिर से वहाँ के लोकल लोगों से मीटिंग किए और फिर एक नया पॉपुलेशन का ओरिजिन हुआ। तो वो वहाँ का क्या कहलाएगा, फाउंडर पॉपुलेशन कहलाएगा। या दूसरा एग्जांपल आप समझिए, मान लीजिए गोरखपुर के जो भी फर्टिलाइजर्स में काम करने वाले वर्कर थे, अमेरिका, मान लो चाइना ने उनको बुलाया, जापान ने उनको बुलाया, वो वहाँ गए, ठीक है ना, कम थे नंबर में, ठीक है, और वहाँ के लड़के और लड़कियों से शादी कर लिए और वहाँ से एक नया पॉपुलेशन का ओरिजिन हुआ। पॉपुलेशन मतलब एक नए वेराइटी का ओरिजिन हुआ, इंडो चाइनीज़ या इंडो जापानीज़। अब भैया क्या था, यहाँ के जो फर्टिलाइज़र वर्कर थे, ठीक है ना, उनकी जॉब चली गई। 10 साल बाद चाइना वाले बुला रहे हैं, तो था एक स्टार्टिंग में थो, थे वो लगभग 1 लाख, लेकिन धीरे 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 सिकुड़ करके 30-40 हज़ार पे आ गए थे, क्योंकि उनका रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल ख़त्म ही हो गया था बिना खैले पियले, ठीक है ना। इसके अलावा डिजीजेज ने उन पर काफ़ी ज़्यादा हावी हो गए थे, ठीक है ना। कबीरा जग में दो बड़े, एक पैसा एक राम, राम से मुक्ति मिले पैसा से हर काम। पैसा वे नहीं था, जॉबलेस हो गए, कैसे परिवार चलाएँगे। तो धीरे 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 उनका जो रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल था वो भी घटा, मॉर्टेलिटी रेट बढ़ी, डेथ रेट बढ़ा, बर्थ रेट थोड़ा कम हुआ। एज्यूम कीजिए ये कहानी है, ठीक है। तो अब यहाँ के मजदूर वहाँ गए और वहाँ के लड़के लड़कियों से शादी किए, तो वहाँ पर वो क्या कहलाएँगे। यहाँ के मजदूर वहाँ गए, वहाँ पर उन्होंने शादी किया, एक नए जगह पर मान लो एक नया वेराइटी की शुरुआत हुई, तो ये इंडो चाइनीज़ नहीं हो सकता है, वो एक तरह से Founder effect कहलाएँगे, फाउंडर्स कहलाएँगे। When one or few individuals is dispersed, uh, become a founder of a new isolated population at some distance from, at some distance from their place of origin, यानी अपने ओरिजिन्स के प्लेस से कहीं दूर गए, वहाँ पर इन्होंने अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत की, ठीक है ना, वहाँ के लोगों के साथ मिल करके, तो ये एक तरह का Founder effect हो सकता है।
This effect by which rare allele and combination of allele. Rare allele कौन है? जो गोरखपुर से गए मजदूर बेचारे, वो रेयर एलील है, ठीक है ना, सताए हुए। एंड कॉम्बिनेशन ऑफ एलील, और वहाँ पर जाकर के इन्होंने एक नया कॉम्बिनेशन बनाया, may be enhanced in new population, और वो क्या कर सकते हैं, एक नए पॉपुलेशन को जन्म दे सकते हैं। इसी को मेरे बच्चों कह सकते हैं आप Founder effect. यानी सिंपल सी बात है, bottle neck effect से जो जीन की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा से कम हो गई थी, थोड़ा में आ गया था, अब उसमें से कुछ वहाँ का एरिया छोड़ करके, छोड़ो यार ऐसी जिंदगानी क्या जिया जाए, चलो कौन दूसरे जगह बढ़िया जगह चलते हैं, तो यहाँ से वो वहाँ गए और वहाँ के लोकल पॉपुलेशन के साथ मीटिंग वीटिंग करके बीवी बच्चे पैदा करने के साथ साथ क्या है, अपने नंबर को इंक्रीज कर रहे हैं मेरे बच्चों ना। तो यही आपका क्या कहलाता है, स्पेशली Founder effect कहलाता है। नोट कीजिए जल्दी से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर हम इसका एक ग्राफ प्लॉट करें तो आप देख सकते हो कि पी की फ्रीक्वेंसी ऐसे बढ़ रही है और उसी के कंपेयर में मान लीजिए क्यू की फ्रीक्वेंसी घट रही है। इसका मतलब ये एक दूसरे से बिल्कुल क्या कर रहे हैं, दूर जा रहे हैं। बात मेरी समझ में आ रही है, ठीक है ना, बात मेरी समझ में आ रही है। तो Genetic drift का मतलब ड्रिफ्टिंग माने अलग होना, दूर दूर होना। तो सिंपल सी बात है, अगर पी का रेशियो बढ़ रहा है तो क्यू का रेशियो ऑटोमेटिक घट रहा है, ठीक है ना। क्यों हो रहा है? नेचुरल कैलामिटीज के कारण, हंटिंग हुआ, जंगल में आग लग गई, पेटवे नहीं भरा, भूख लगा है, मतलब फूड स्कारसिटी, तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं मेरे बच्चे। तो जीन में होने वाला, एलील्स में होने वाली ये जो फ्रीक्वेंसी में जो चेंजेस है ना, वो स्पेशली हंटिंग, नेचुरल और भी कई तरह के नेचुरल कैलामिटीज़, ह्यूमन इंटरफेरेंस जैसे कि इंसान का शिकार करना चीता के केस में देखें, ठीक है ना। तो ये सारे एग्जाम्पल आपके सामने प्रस्तुत हैं। ये आप देख सकते हो पी की फ्रीक्वेंसी तो बढ़ रही है, लेकिन ये जो क्यू की फ्रीक्वेंसी मैंने माइनस लगा रखा है, ये धीरे धीरे क्या हो रहा है, घट रहा है। इसका मतलब कि जो Genetic ड्रिफ्टिंग है तो पी और क्यू के बीच क्या है, काफ़ी ज़्यादा आपको वेरिएशन देखने को मिल सकता है। बेटा एक बात और ज़रा ध्यान दे दीजिएगा, इसको आप Sewall Wright effect भी बोलते हैं। सीवाल नाम के साइंटिस्ट ने इसको बताया था, Sewall Wright effect या non directional factor, non directional factor, non directional factor के भी स्पेशली नाम इसको जानते हैं। तो भाई साहब कभी-कभी आपको Genetic drift ना पूछ करके अगर वो आपसे Sewall Wright effect पूछे तो भी आप यही लिखोगे, या non directional factor पूछे तो भी आप इसी का जिक्र करोगे। चलिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लग रहा हो तो पहली बार मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ, कभी मैं कहता नहीं हूँ, प्लीज़ अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करने में क्या जाता है यार, ठीक है, भले ना शेयर करो, ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा लगे तो शेयर भी कर दो, ठीक है ना, मैं कोई प्रेशर नहीं है आपके ऊपर है, अच्छा लगे करो, ना अच्छा लगे कोई दिक्कत नहीं है। चलिए thank you.